Hello everyone, welcome back to my channel Justify Your Blessings with SUNITA. और मैं हूं Sunita, जहां हम बात करते हैं fashion, DIY, kids related videos, online shopping reviews, easy and fast recipes, makeup videos, beauty tips, time management, in short every aspect of modern women's life. तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस तरीके का कंटेंट एक ही चैनल पे देखने में, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं मेरे वीडियोज़ को। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको थंबनेल देख के पता लग गया होगा, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपनी स्किन केयर की जर्नी। मैंने फ्रेंड्स अपने स्किन को लेके बहुत गलतियाँ की हैं, तो एक ऑनेस्ट रिव्यू मैं अपनी स्किन का जो मैंने प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं या फिर कहिए कि कुछ आदतें जो मेरी स्किन के लिए अच्छा काम किया है, तो मैं वो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। और ये मेरे लिए एक बहुत बड़ा चेंज था मेरी स्किन में, और इतना बड़ा मेरा कोई चैनल नहीं है कि मैं इन्फ्लुएंस करूं या कोई प्रोडक्ट प्रमोट कर रही हूं। ऑनेस्टली जो चीज़ें या जो आदतें मेरे लिए काम की हैं, मैं वही आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। I hope आपको इससे फ़ायदा होगा अगर आप भी इस तरीके की प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको पहले अपने पहले वाली स्किन के बारे में बता दूं कि आ, मैं अपनी स्किन को लेके बहुत ज़्यादा लापरवाह थी, कुछ नहीं करती थी। इवन मतलब मॉइस्चराइज़र भी लगाना मुझे ये था कि लगाया लगाया नहीं लगाया, तो उसका क्या होता है कि आपकी स्किन को उसका खामियाजा भुगतना पड़ा। प्री मैच्योर एजिंग के साइन मुझे शो करने लगे, और ये बात लगभग 2018 की है, जब पहली बार मुझे मेरी आंखों के नीचे स्किन टाइट और इचिंग सी इसमें महसूस हो रही थी, और कुछ दिन बाद यहाँ पर इतनी कम एज में भी यहाँ पे फाइन लाइंस मेरी नज़र आने लगी, प्रॉपर विजिबल हो रही थी। मैं, आ, मैं हंस रही थी तो वो दिखाई दे रही थी। तो उसके बाद वो मेरे लिए एक बहुत बड़ा झटका था कि इतनी जल्दी ये सब कैसे हो रहा है। तो उसके बाद मैं थोड़ा सा अलर्ट हुई, एक खतरे की घंटी मुझे महसूस हुई कि स्किन के लिए कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो ये ज़्यादा दिन नहीं चलेगी और मतलब आप अपनी एज से कई गुना ज़्यादा दिखाई देंगे। तो उसके बाद मैंने फिर वो शुरू किया, और आप शायद मेरी इस स्टोरी से रिलेट कर पाएंगे कि जब हमारी स्किन ढीली पड़ने लगती है या फिर हमारे अकॉर्डिंग नहीं दिखती, जैसा भी होता है, तो उसके बाद फिर हम शुरू करते हैं कि कोई विज्ञापन देख लिया तो क्रीम मंगा ली, फ्रेंड्स से सजेशन ले लेते हैं, यूट्यूब पे देखते हैं कि क्या करें क्या नहीं करें, और बहुत सारी रेमेडीज़ भी हम ट्राई कर लेते हैं।
तो सेम वो मेरे साथ भी हुआ, कभी कुछ लगा कभी कुछ लगा, मतलब मैंने एंटी रिंकल क्रीम भी ट्राई कर ली, मॉइस्चराइज़र बदल के देख लिए, फेस वॉश बदल के देख लिए, बट कुछ काम नहीं कर रहा था। और पहले ये था कि जब मुझे कहीं जाना होता था, फंक्शन में जाना है या कहीं मुझे कुछ अच्छा सा दिखना है, तो मैं अपना घर पे जो मैं फेशियल किट रखती हूँ हमेशा, उससे मैं अपना फेशियल कर लिया करती थी। और उसके बाद मैं उस दिन मतलब तीन चार दिन के लिए मेरा चेहरा एकदम अच्छा हो जाता था, ग्लो करता था। और अब ये जो नई प्रॉब्लम शुरू हुई थी कि कभी दाने वाने हो गए, वो सब चीज़ें तो चलती रहती थी, मतलब मैं लापरवाह थी उस चीज़ को लेके कि मेरी स्किन कैसी है। अगर टाइम से केयर की हुई होती तो शायद इतनी प्रॉब्लम्स मुझे ना होती। तो उसके बाद फ्रेंड्स जब कोई फ़ायदा नहीं हुआ, लेकिन एक हैबिट या कहिए कुछ प्रोडक्ट ऐसे थे जिन्होंने मेरी स्किन पे काम किया, और अब उस चीज़ को करते हुए लगभग एक से एक साल लगभग हो गया होगा, उससे थोड़ा एक दो महीने ऊपर हो गए होंगे शायद, जो मैं ये रूटीन या ये प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ, उससे मेरी स्किन अब ऐसी रहती है ऑलरेडी, मतलब पूरा दिन लगभग सारा दिन, हफ्तों के सातों दिन मतलब ऐसे रहती है कि जैसे कि मैंने कल फेशियल किया हो, जो मैं घर पे करती थी। अब जो पार्लर में महंगे महंगे फेशियल्स होते हैं फ्रेंड्स, वो अलग हैं, वो उनका ग्लो आता होगा, मतलब मुझे सूट ही नहीं करते तो मैं नहीं कराती। बाकी जो मैं घर पे करती थी आधा पौना घंटा मेहनत लगा के, जैसा चेहरा उसके बाद होता था, अब वो मेरा डेली रहता है। तो इससे बेटर क्या है कि अगर आप रोज़ थोड़ा सा अगर कुछ एफर्ट डाल रहे हैं और आपका चेहरा रेगुलर में ही वैसा लग रहा है जो आपका बेस्ट लुक है, तो बढ़िया है। तो ज़्यादा लंबा ना खींचते हुए मैं मतलब ये बताना चाह रही थी आपको कि इतनी प्रॉब्लम्स मेरे साथ थी और अब मुझे इतना सुख है इस चीज़ का। तो मैंने क्या चेंज किए फ्रेंड्स, सबसे पहली बात, एक फिल्मी डायलॉग हो जाए कि don't underestimate the power of C T M. सारे ब्यूटी एक्सपर्ट जितने भी आप पूछेंगे कि स्किन अच्छी करने के लिए क्या बताएं, वो यह ज़रूर कहेंगे कि भाई आप क्लीन स्टोन्स मॉइस्चराइज कीजिए, ठीक है ना। लेकिन अब उसमें हम लोग करते हैं, लेकिन क्या करते हैं कि कुछ दो एक दिन किया या कोई पैक वगैरह भी है, दो चार दिन लगाया, हफ्ते लगाया, फिर हमारा इर्रेगुलर हो जाता है। अब मेरा बहुत बिजी शेड्यूल है, मतलब मॉर्निंग टू नाइट धड़ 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 एक के बाद एक काम होते हैं, नहीं होता टाइम इतना। तो अगर इस रूटीन को मैं फॉलो कर पा रही हूँ तो I am sure आप भी कर पाएंगे, चाहे आपका कितना भी बिजी शेड्यूल क्यों ना हो। तो इसके लिए मैं आपको बताती हूँ कि क्या प्रोडक्ट हैं और क्या चीज़ें आपको अपने डेली यूज़ में लाए। फेस वॉश आप कोई भी यूज़ कीजिए, कोई भी, लेकिन साबुन मत यूज़ कीजिए। और दूसरी चीज़, अगर आपकी स्किन ड्राई है, हार्श उस पर चीज़ें इफ़ेक्ट कर जाती हैं, उस पर नुकसान पहुंचाती हैं, तो आप कोई माइल्ड फेस वॉश लीजिए, ठीक है। कोई भी कंपनी का ले लीजिए, लेकिन माइल्ड लीजिए, सोप फ्री वाला मत लीजिए अगर आपकी स्किन ड्राई है तो, ठीक। उसके बाद जो मैजिकल चीज़ है वो है टोनर, वो हम मिस कर जाते हैं। उसके लिए आपकी स्किन चाहे जैसी भी हो, ऑयली, ड्राई या मिक्स, आप टोनर ज़रूर यूज़ कीजिए। मैं गर्मियों में अयूर का टोनर यूज़ करती हूँ, उसमें हल्की सी एक झंझनाहट सी मुंह में होती है और लेकिन ठीक हो जाता है। अब सर्दियों में वो मुझे ड्राई कर रहा था स्किन को, तो सर्दियों में मैं अब गुलाब जल यूज़ कर रही हूँ एज अ टोनर। तो आप इनमें से कोई भी ऑप्ट कर लीजिए, दोनों ही बहुत सस्ते हैं, पचास पचपन रुपए के आ जाएंगे। या तो टोनर कोई सा भी जो आपके बजट में आपको पसंद आ जाए वो, या फिर गुलाब जल एज अ टोनर। तो वो जब आपने फेस वॉश कर लिया उसके बाद आपको टोनर लगाना है। अब जो तरीका है बिल्कुल परफेक्ट तरीका वो है कि कॉटन से आप ऐसे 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 करके लगाइए। लेकिन अब इसमें जुगाड़ मैंने क्या किया हुआ है, मैंने वो टोनर रखा हुआ है अपने बाथरूम में। आप नहा के निकले, उसके बाद आपने सबसे पहले जब आपने आपको टॉवल से ड्राई कर लिया, उसके बाद आप टोनर ज़रा सा हाथ में लीजिए थोड़ा सा, और उसके बाद उसको ऐसे रब किया और ऐसे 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 पूरे मुंह पे लगा लिया। क्रीम की तरह मसाज नहीं करनी है, ऐसे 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 करके पूरे मुंह पे इस तरीके से लगा लिया। और उसके बाद पहने अपने कपड़े। जितने आप कपड़े पहनेंगे इतने वो टोनर अपना काम कर देगा। फिर आप अपना आइए अपने बेडरूम में और उसके बाद लगाइए मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र भी जो आपको सूट करता होगा, इस कोई भी लगाइए, बस आपकी स्किन चिकना सा हो जाए, मॉइस्चराइज़र लगा लीजिए। मैं लैक्मे का करती हूँ गर्मियों में, सर्दियों में लैक्मे का पूरा नहीं पड़ रहा है तो कई बार मुझे उसके डबल कोट लगाने पड़ते हैं, या फिर कोई आप थिक मॉइस्चराइज़र भी लगा सकते हैं अगर आपकी स्किन की नीड ऐसी है। ये चीज़ें आप बिलीव नहीं करेंगे, लेकिन हम क्या करते हैं, मुंह धोते हैं, मॉइस्चराइज़र लगाते हैं, बीच में टोनर मिस हो जाता है, हमें लगता है कि होता होगा ऐसा, लेकिन ये मैजिकल चीज़ है बीच में टोनर को लगाना। इससे आपकी स्किन पे शो ऐसी रहेगी, चमक सी रहेगी। दूसरा, टोनर आपके स्किन पोर्स को टाइट कर देता है, तो उसमें गंदगी कम जमा होती है और जो ओपन पोर्स हैं वो भी नज़र नहीं आते। तीसरा, ये आपकी स्किन को प्रेप करता है मॉइस्चराइज़र को एब्जॉर्ब करने के लिए, तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। अब जो रात का है, फ्रेंड्स, सब कहते हैं कि रात को आप मेकअप ज़रूर उतार के सोइए। अगर हमने मेकअप किया ही नहीं है तो हम सोचते हैं हम ऐसे सो जाएं, लेकिन नहीं, अगर आपने मेकअप नहीं भी किया, इवन आप बाहर भी नहीं गए कहीं, तो भी आप रात को ज़रूर चेहरा धोइए अपना। और जैसे सर्दी का मौसम है, अगर आपको ठंड लग रही है ना तो आप क्लेंजिंग मिल्क से कर लीजिए, उसके बाद हल्का सा पानी डाल लीजिए, ज़्यादा नहीं पानी लगेगा, ठंड कम लगेगी। लेकिन रात को चेहरा धोना बहुत ज़रूरी है। रात को चेहरा धोने के बाद अगेन आप टोनर भी लगाइए और अगेन आप कोई नाइट क्रीम अगर लगाते हैं तो वो लगाइए, नहीं तो मॉइस्चराइज़र लगाइए। और सर्दियों के लिए जो मेरी स्किन के लिए बेस्ट इस टाइम काम कर रहा है, आ, कोई नाइट क्रीम नहीं है, कोई मॉइस्चराइज़र नहीं है, इस टाइम जो मैं लगा रही हूँ वो ग्लिसरीन और गुलाब जल, उन दोनों को मैंने मिलाया हुआ है इक्वल प्रोपोर्शन में, मतलब जितना ग्लिसरीन उतना ही गुलाब जल। और इन दोनों को मिलाने के बाद मैं उसको रात को लगा रही हूँ फेस क्लीन करने के बाद। तो गुलाब जल से टोन हो गया और ग्लिसरीन से मॉइस्चराइज हो गया, तो सुबह मुंह बिल्कुल ठीक रहता है, सर्दियों में भी नहीं फट रहा। तो ये दो तीन चेंजेस मैंने किए हैं। जो मैजिकल जो चेंज आया है वो टोनर से आया है, बाकी चीज़ें मैंने सब करके देख ली थी, पानी पियो, अच्छी स्लीप लो, महंगी क्रीम लगाओ, एवरीथिंग, कुछ काम नहीं किया। लेकिन अगर आप क्लेंजिंग और मॉइस्चराइजिंग के बीच में टोनर का यूज़ कर रहे हैं तो ये आपके स्किन केयर गेम को बिल्कुल चेंज कर देगा। आप करके देखिए, कोई महंगा आइटम नहीं है, गुलाब जल लगभग सबके घरों में होता है। आप करके देखिए और उसके बाद मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपकी स्किन के लिए कैसा रहा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस तरीके के और कंटेंट में या मेरी कोई भी बात की वजह से आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।